नमस्ते दोस्तों, मैं सुमन शर्मा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Suman Education hub में। काफ़ी सारे कमेंट्स भी रिसीव कर रही थी, कमेंट्स बॉक्स में काफ़ी सारे स्टूडेंट जो मेरे व्यूवर्स हैं वो मुझे कमेंट्स कर रहे थे कि मैम हमें टैली प्राइम में अकाउंटिंग का वर्क स्टार्टिंग से सीखना है, हम अकाउंट्स का वर्क करना चाहते हैं, अकाउंटेंट बनना चाहते हैं, तो इसके लिए हमें फ्रॉम स्टार्टिंग से सिखाइए। तो मैं आप सभी लोग को बताना चाहती हूँ, अगर फ्रॉम स्टार्टिंग आपको सीखना है तो अब से मैं बेसिक से स्टार्ट कर रही हूँ। आप मेरी वीडियोस को अभी से वॉच कर सकते हैं। अभी से लेके मैं बेसिक से स्टार्ट करूँगी सो that आपको प्रॉब्लम ना हो। वैसे मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है, अगर आप चाहें तो देख सकते हैं मेरी वीडियो को सर्च करके। Suman Education hub मेरे चैनल का नेम है, इसको आप सर्च कीजिए। वीडियो पे आप क्लिक करेंगे तो सबसे ओल्ड ऑप्शन आएगा, उस पर आप जब क्लिक करेंगे तो मेरी वीडियो आपको स्टार्टिंग से शो होंगी एंड फ्रॉम स्टार्टिंग आप मेरी वीडियो को वॉच कर सकते हैं। अदरवाइज़ मैं यहाँ से फ्रॉम स्टार्टिंग से बना रही हूँ, बिगनिंग से। अगर आप कोई ऐसे पर्सन है, कोई ऐसे स्टूडेंट है जो अकाउंट्स का वर्क सीखना चाहते हैं, अकाउंटेंट बनना चाहते हैं, टैली प्राइम आपको बिल्कुल भी नहीं पता है, तो इस वीडियो को आप यहाँ से वॉच कर सकते हैं। यहाँ से मैं बेसिक से स्टार्ट करूँगी, जहाँ पे कि हम ज़ीरो से स्टार्ट करेंगे। टैली प्राइम में कैसे वर्क सीखना है यहाँ से मैं बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले आज के इस वीडियो में आपको इंट्रोडक्शन दूंगी कि टैली प्राइम का जो सॉफ्टवेयर है वो दिखता कैसे है, इंटरफेस पे क्या-क्या ऑप्शंस आते हैं। तो यहाँ पे इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं टैली प्राइम का इंट्रोडक्शन। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर आपने टैली प्राइम बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है, आप ज़ीरो से स्टार्ट कर रहे हैं, तो मेरी वीडियो को वॉच कीजिए। डेफिनेटली आप अकाउंट्स का काम सीख जाएंगे एंड करने भी लगेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एंड आगे बढ़ने से पहले ऑलवेज मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहती है, मुझे अप्रिशिएट कीजिए, मेरे चैनल को सपोर्ट करके, लाइक करके एंड शेयर करके, एंड बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा। इससे इन फ्यूचर जो भी वीडियोस मैं अपलोड करूँगी उसकी नोटिफिकेशन आपको साथ के साथ मिलती रहेगी एंड आप मेरी कोई वीडियोस मिस नहीं पर कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
टैली प्राइम को ओपन कर लीजिए। जब आप टैली प्राइम को ओपन करेंगे तो टैली प्राइम का इंटरफेस कुछ इस टाइप से शो होगा, जो कि बहुत अच्छा लगता है देखने में, प्रोफेशनल लगता है। तो ये टैली प्राइम का इंटरफेस है। टैली प्राइम ओपन होने के बाद कुछ ऑप्शंस आपको यहाँ पे ऊपर शो होंगे, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। सबसे टॉप में आपको सेवन एट ऑप्शंस मिलते हैं। तो उन सारे सेवन एट ऑप्शंस के अंडर में क्या है वो मैं डिस्कस करती हूँ। तो यहाँ पे आपको company, data, exchange, import, export, email, print, help, ये सारे ऑप्शंस आपको ऊपर में शो होते हैं, टॉप में शो होते हैं। एंड साइड में आप देख सकते हैं डेट शो होगी, कंपनी शो होगी। तो ये सारे ऑप्शंस आपको इंटरफेस के स्क्रीन पे शो होगा। एंड यहीं पे राइट हैंड साइड पे आप गेटवे ऑफ टैली देख सकते हैं, जिसमें कि ये सारे ऑप्शंस आपको अपीयर हो रहे हैं। एंड यहाँ लेफ्ट हैंड साइड में आप देखेंगे तो आपको यहाँ पे कंपनी का जो नेम है, पहले सबसे पहले पीरियड शो होगा एंड करेंट डेट शो होगा, जिसमें कि आपको डेट शो होगा। एंड उसके बाद यहाँ नीचे देखेंगे तो आपको नेम ऑफ कंपनी शो होगा एंड वाउचर डेट शो होगा। तो ये सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिलेंगे जो कंपनी ओपन होगी। सबसे पहले आप देख लेते हैं कंपनी ऑप्शन में क्या-क्या ऑप्शन है। तो जब कंपनी पे आप क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आपको यहाँ पे क्रिएट का ऑप्शन शो हो रहा है। क्रिएट पे क्लिक करके आप न्यू कंपनी को क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे ही मैंने क्लिक किया, आप देख सकते हैं एक न्यू विंडो ओपन हो गई है, जहाँ से कि आप अपने कंपनी को क्रिएट कर सकते हैं। जो भी आपके कंपनी का नेम है आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट ऑप्शन ऑल्टर का है। ऑल्टर मीन्स जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो लिस्ट ऑफ कंपनी आपको यहाँ पे टू कंपनीज शो हो रही हैं। अगर आपने जितने भी कंपनी क्रिएट किए हैं वो सारे कंपनीज आपको यहाँ पे शो होंगे। कंपनी में कोई भी ऑल्टरेशन करना है तो ऑल्टर पे आप क्लिक करेंगे एंड यहाँ से उस कंपनी को आपको सेलेक्ट कर लेना है जिस भी कंपनी में ऑल्टरेशन करना है। सपोज़ कीजिए कंपनी का एड्रेस चेंज हो गया या फिर कंपनी का जो कॉन्टैक्ट नंबर है वो चेंज हो गया या फिर आपको ऐड करना है, किसी भी टाइप का कोई भी ऑल्टरेशन करना है तो यहाँ से आप कंपनी सेलेक्ट करके कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको शो करती हूँ, मैंने Suman Education hub नाम की कंपनी को ओपन कर लिया है। अब सपोज़ कीजिए हमें इसमें एक मोबाइल नंबर है ऑलरेडी इस कंपनी में, हमें एक और मोबाइल नंबर ऐड करना है। तो इसको ऐड करने के लिए मोबाइल नंबर पे आ जाइए, एंड पे हम आएंगे एंड यहाँ पे स्लैश देंगे एंड जो हमारा और कोई मोबाइल नंबर है उसको हम ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पे उस मोबाइल नंबर का जो मोबाइल नंबर है वो टाइप कर लीजिए। सपोज़ कीजिए वेबसाइट आपकी चेंज हो गई है, वो भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। इसको इरेज कर दीजिए एंड अगेन टाइप कर दीजिए। ईमेल आईडी अगर आप अपडेट करना चाहते हैं तो यहाँ से अपडेट करके सेव कर देंगे। तो जो हमने ऑल्ट्रेशन किया है कंपनी में ऑल्ट्रेशन हो चुका है, तो इस टाइप से आप कर सकते हैं। उसके बाद देखिए चेंज का ऑप्शन आता है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो चेंज कंपनी, सपोज़ कीजिए आपके स्क्रीन पे तीन चार कंपनीज ओपन हैं, उस कंपनी में से आप वर्क करना चाहते हैं, चेंज करना चाहते हैं, जैसे कि Suman Education hub मैंने सेलेक्ट किया, आप यहाँ देख सकते हैं Suman education hub company open हो चुकी है, आपको शो हो रही है, इसमें आप वर्क कर सकते हैं। तो कंपनी चेंज के ऑप्शन को आपको इस टाइप से यूज़ करना है। उसके बाद शर्ट का ऑप्शन शो होता है, तो शर्ट ऑप्शन पे क्लिक करके आप कोई अननेसेसरी कंपनी जिसमें आप वर्क नहीं कर रहे हैं उसको आप शर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ सपोज़ कीजिए दो कंपनी शो हो रही हैं, लेट सपोज़ कि मुझे इसमें से कोई एक कंपनी शर्ट करनी है, उस कंपनी को सेलेक्ट कर लूँगी मैं एंड जैसे ही आप एंटर प्रेस करेंगे वो कंपनी शर्ट हो जाएगी। तो मैं आपको यहाँ पे शो कर रही हूँ। अब आप यहाँ देख सकते हैं पहले दो कंपनी ओपन थी, अब यहाँ पे सिर्फ अंजलि इंटरप्राइजेस ओपन है, सेकेंड वाली कंपनी शट हो गई है। इस टाइप से अननेसेसरी कंपनी को आप शट कर सकते हैं। उसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिल जाता है, तो इस ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए जो मेरा ये अभी वर्जन है ये एजुकेशनल मोड है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है कि आपका जो वर्जन है वो एजुकेशनल मोड है। तो यहाँ पे आपको जो ओरिजिनल वर्जन होता है उसको आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद ये सारे नीचे ऑप्शंस मिलते हैं आपको। फीचर्स के ऑप्शन पे क्लिक करके आप यहाँ पे सारे जो फीचर्स है वो देख सकते हैं।
एंड अपने अकॉर्डिंग इसमें चेंजेस कर सकते हैं। इसमें देखिए सबसे पहले आपको अकाउंट्स का, इन्वेंट्री का, टैक्सेशन का ये सारा ऑप्शन मिलता है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद नीचे सिक्योरिटी है, टैली वॉलेट है, इन सारे ऑप्शंस को आप यहाँ पे क्लिक करके अपने अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद डेटा है, तो अगर आपको बैकअप लेना है तो बैकअप पे क्लिक करके कर सकते हैं, रिस्टोर करना है, कंपनी को स्प्लिट करना है, डेटा का पाथ डालना है, तो ये डेटा के अंडर में डेटा से रिलेटेड सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। एक्सचेंज भी जब आप क्लिक करेंगे तो देखिए एक्सचेंज भी आपको यहाँ पे जो ऑप्शंस मिल रहे हैं, डेटा सिंक्रोनाइजेशन भी आप कर सकते हैं यहाँ से, अगर आपको करना है कहीं और आप हैं एंड वर्क करना है तो डाटा भी सिंक्रोनाइज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे इंपोर्ट का ऑप्शन मिलता है, मास्टर ट्रांजैक्शन, तो यहाँ पे आप क्लिक करके डाटा को इंपोर्ट कर सकते हैं। मास्टर डेटा चाहिए तो वहाँ पे क्लिक करके कर सकते हैं। इसी टाइप से एक्सपोर्ट है, अगर एक्सपोर्ट करना चाहते हैं मास्टर ट्रांजैक्शन तो इस टाइप से इस पर क्लिक करके इन ऑप्शंस को आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद ईमेल, अगर आपको ईमेल करना है तो यहाँ पे अदर पे कॉन्फ़िगरेशन पे क्लिक करके कॉन्फ़िगरेशन भी कर सकते हैं। अदर पे जब आप क्लिक करेंगे तो और भी ऑप्शंस आपको शो होंगे। उसके बाद देखिए प्रिंट है, प्रिंट पे आपको अदर एंड कॉन्फ़िगरेशन दो ऑप्शन मिलते हैं। अदर अदर के अंदर में और भी ऑप्शन होते हैं, उसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हेल्प का ऑप्शन है, तो टैली प्राइम यहाँ पे आपको हेल्प भी मिल जाएगी। एंड यहाँ सारे ऑप्शंस आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे कि सेटिंग हो गया, T D L and address हो गया, अबाउट हो गया। तो अबाउट में क्लिक करके आप देख सकते हैं कि आपका टैली प्राइम का कौन सा वर्जन है। जैसे हम फ़ोन के अबाउट में जाके देखते हैं फ़ोन के फीचर्स, वैसे ही आप यहाँ पे टैली प्राइम के अबाउट में जाके अबाउट का फीचर देख सकते हैं। जब आप हेल्प बॉक्स पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे कुछ इस टाइप से विंडो ओपन हो जाती है, यहाँ से आप सर्च कर सकते हैं। तो हेल्प बॉक्स का यूज़ भी आप कर सकते हैं। सबसे वेरी इंपॉर्टेंट जो ऑप्शन है टैली प्राइम में, सबसे अच्छा जो ऑप्शन मुझे लगता है वो है मिडल में गो टू का। गो टू के ऑप्शन पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सारे रिपोर्टिंग लिस्ट ऑफ रिपोर्ट्स आपको शो होते हैं। सारे रिपोर्ट्स को आप यहाँ पे गो टू पे क्लिक करके यूज़ कर सकते हैं। शॉर्टकट कीज़ भी यहाँ पे दी हैं। इमीडिएटली अगर आपको कंपनी क्रिएट करना हो, वाउचर क्रिएट करना हो तो वो आप ऊपर से क्लिक करके क्रिएट कर सकते हैं। सबसे अच्छा गो टू ऑप्शन का यूज़ ये होता है कि सपोज़ कीजिए आप कोई एंट्री कर रहे हैं, उस बीच में अगर आपका बॉस कहता है कि किसी पार्टी का लेजर में चाहिए, तो आप विदाउट स्टॉप एंट्री आप उस रिपोर्ट्स को, उस लेजर को ओपन कर सकते हैं। वहीं से बॉस को आप दे सकते हैं लेजर एंड उसके बाद जो आप वर्क कर रहे हैं वाउचर में उसकी एंट्री आप कंटिन्यू कर सकते हैं। आपको बैक स्पेस जाके एंट्री को ब्रेक नहीं करना है, वहीं से आप रिपोर्टिंग को कर सकते हैं। तो गो टू ऑप्शन का सबसे अच्छा यूज़ यही है।
कर लेते हैं।
टैली प्राइम को ओपन कर लीजिए। अब न्यू कंपनी को क्रिएट करने के लिए सबसे पहले टैली प्राइम ओपन करने के बाद सबसे ऊपर आपको एक ऑप्शन शो होता है कंपनी। इस पर जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ आपको एक क्रिएट का ऑप्शन मिलता है।
इस ऑप्शन पे क्लिक करके जो न्यू कंपनी है उसको आप क्रिएट कर सकते हैं। तो ये देखिए एक न्यू विंडो ओपन हो चुकी है। यहाँ से जो भी आपके कंपनी का नेम है वो टाइप कर लीजिए। तो यहाँ पे मैं क्रिएट कर रही हूँ Suman Education hub नाम से कंपनी। जो भी आपके कंपनी का नेम है आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। मेलिंग नेम में सेम आएगा एज it is. उसके बाद एड्रेस, जो भी आपके कंपनी का रजिस्टर्ड एड्रेस है यहाँ पे कम्प्लीटली आप टाइप कर लीजिए। आपको यहाँ पे सफिशिएंट स्पेस मिलता है जिसमें कि आप अपने एड्रेस को डिटेल में टाइप कर सकते हैं। उसके बाद स्टेट, जैसे ही स्टेट पे आप आएंगे तो लिस्ट ऑफ स्टेट यहाँ पे आपको राइट हैंड साइड पे शो होता है। तो आपके कंपनी का जो भी रजिस्टर्ड स्टेट है यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा दिल्ली है तो यहाँ पे हम इसलिए दिल्ली सेलेक्ट कर लेंगे। आपका जो भी स्टेट है उस स्टेट को आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। कंट्री इंडिया होगी, पिन कोड जो भी आपके एड्रेस का पिन कोड होगा। उसके बाद जो टेलीफोन नंबर है, ऑफिशियल टेलीफोन नंबर है, यहाँ पे आप फिल कर सकते हैं। उसके बाद मोबाइल नंबर, जो भी मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे फिल करना है आप यहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हैं। कंपनी का फैक्स नंबर है तो फैक्स नंबर प्रोवाइड कर दीजिए। ईमेल आईडी कोई है, ऑफिशियल ईमेल आईडी, तो यहाँ पे आप ईमेल आईडी भी फिल कर सकते हैं। उसके बाद अगर आपके कंपनी का कोई वेबसाइट है, वेबसाइट एड्रेस है तो वेबसाइट एड्रेस यहाँ पे फिल कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन आपको मिलता है फाइनेंशियल ईयर बिगिनिंग फ्रॉम। तो फाइनेंशियल ईयर करेंट ईयर आपको फिल करना है जिस भी ईयर में कंपनी आप क्रिएट कर रहे हैं। तो हम यहाँ पे 22 डेज में क्रिएट कर रहे हैं, इसलिए फर्स्ट अप्रैल 2022 करेंगे। बुक्स बिगनिंग फ्रॉम, तो यहाँ पे दोनों में सेम डेट आता है फर्स्ट अप्रैल 22। ये सारी इन्फॉर्मेशन फिल करने के बाद केयरफुली देख लीजिए कि जो भी इंफॉर्मेशन आपने प्रोवाइड किया है वो सारी इंफॉर्मेशन करेक्ट है। उसके बाद इस स्क्रीन को आपको सेव कर लेना है। एक्सेप्ट का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे यस कर लीजिए। अब आप यहाँ पे एक और विंडो देखेंगे ऑटोमेटिकली ओपन हो चुकी है। कंपनी क्रिएटेड सक्सेसफुली, जो आपने कंपनी क्रिएट किया था वो सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है। यहाँ पे अब आपको कॉन्फ़िगरेशन करना है अपने अकॉर्डिंग। यहाँ सबसे पहले आपको अकाउंटिंग का ऑप्शन मिलता है, इन्वेंट्री का एंड टैक्सेशन का। तो ये सारे ऑप्शंस को आपको अपने अकॉर्डिंग फिल करना है, जो भी ऑप्शंस आपको चाहिए। मेंटेन अकाउंट यस होगा, enable bill by bill yes होगा, इनेबल कॉस्ट सेंटर अगर आप इस ऑप्शन को यूज़ करना चाहते हैं, कॉस्ट सेंटर वाइज काम करना है तो यस कर लीजिए, अदरवाइज इसको नो रखिए। इनेबल इंटरेस्ट कैलकुलेशन, अगर आप अपने इनवाइसेस पे इंटरेस्ट कैलकुलेशन करना चाहते हैं तो यस कीजिए, अदरवाइज इसको नो कीजिए। अकाउंट्स के साथ साथ अगर आप इन्वेंट्री मेंटेन करना चाहते हैं तो यहाँ पे इन्वेंट्री में मेंटेन इन्वेंट्री में यस कर दीजिए। अगर इन्वेंट्री मेंटेन नहीं करना है तो इस ऑप्शन को आप नो कर सकते हैं। तो हमें यहाँ पे इन्वेंट्री मेंटेन करना है इसलिए हम इस ऑप्शन को यस करेंगे।
उसके बाद सेकेंड ऑप्शन है इंट्रागेट अकाउंट विथ इन्वेंट्री, तो इस ऑप्शन को भी यस कर लीजिए। इनेबल मल्टीपल प्राइस लेवल, अगर आप मल्टीपल प्राइस लेवल को मेंटेन करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन को यस कर लीजिए। इनेबल बैचेस, जैसे कि यहाँ पे कुछ अकाउंटिंग है जो बैच वाइज की जाती है, जैसे कि मेडिकल स्टोर हो गया, फार्मा कंपनी हो गया और कोई शोरूम, कार का शोरूम हो गया, बाइक का शोरूम हो गया। अगर इस टाइप की अकाउंटिंग को आप मेंटेन करना चाहते हैं जो कि बैच वाइज मेंटेन किया जाता है तो इस ऑप्शन को आप यस कर सकते हैं and batch wise option enable हो जाएगा, उसके बाद उस ऑप्शन को आप यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं नो रख रही हूँ क्योंकि हमें बैच वाइज अकाउंटिंग मेंटेन नहीं करना है। इनेबल जॉब ऑर्डर प्रोसेस, अगर आप जॉब ऑर्डर प्रोसेस करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन को यस कर लीजिए, अदरवाइज़ नो रखिए। इनेबल कॉस्ट ट्रैकिंग, तो कॉस्ट ट्रैकिंग अगर आपको करनी है तो इस ऑप्शन को यस कीजिए, अदरवाइज़ इसको नो रहने दीजिए। इनेबल जॉब कॉस्टिंग, तो अगर इस ऑप्शन को यस करना है, यूज़ करना है तो यस कीजिए, अदरवाइज़ इन सारे ऑप्शंस को आप नो ही रहने दीजिए क्योंकि ये ऑप्शंस कम ही यूज़ होते हैं। Use discount column in invoices, suppose कीजिए आप डिस्काउंट का सेपरेटली कॉलम प्रिंट करना चाहते हैं अपने इनवॉइस में, तो इस ऑप्शन को हम यस करेंगे क्योंकि हमें सेपरेटली कॉलम चाहिए डिस्काउंट का। Use separate actual and bill quantity column in invoices, अगर आपको इनवॉइसेस में actual quantity and bill quantity का सेपरेटली कॉलम चाहिए तो इस ऑप्शन को यस कर दीजिए, अदरवाइज नो कर सकते हैं। अब आते हैं टैक्सेशन की तरफ, तो यहाँ पे enable goods and services tax GST वाले ऑप्शन को यहाँ पे यस करके एंटर प्रेस करना है आपको। जब आप यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे तो जीएसटी से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन, सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे फिल कर दी हैं। सबसे पहले जीएसटी रजिस्ट्रेशन डिटेल, तो यहाँ पे आपको स्टेट सेलेक्ट करना है, जो भी आपके कंपनी का स्टेट है। रजिस्ट्रेशन टाइप कंपोजिशन है, रेगुलर है, वो सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे जीएसटी एप्लीकेबल फ्रॉम, तो जिस करेंट ईयर में आपने ओपन किया है तो करेंट ईयर कर लीजिए। उसके बाद जीएसटी नंबर आपको अपने कंपनी का यहाँ पे फिल करना है, तो यहाँ पे मैं अपने कंपनी का जीएसटी नंबर फिल कर लेती हूँ। उसके बाद जीएसटी आर वन, अगर आप मंथली कर रहे हैं तो मंथली कीजिए, क्वार्टरली कर रहे हैं तो क्वार्टरली, इन दोनों ऑप्शंस में से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे मंथली सेलेक्ट किया है। उसके बाद देखिए एडिशनल फीचर्स जो है वो आपको यहाँ पे मिलते हैं। तो यहाँ पे जीएसटी रेट जो है, ये सारे ऑप्शंस आप रीड कर लीजिए। अगर इन सारे ऑप्शंस को आप चाहते हैं तो इन सारे ऑप्शंस को अपने अकॉर्डिंग यस और नो कर सकते हैं। यूज़ करना है तो यस कर लीजिए, अगर इन सारे ऑप्शंस को आप नहीं चाहते हैं तो आप इन सारे ऑप्शंस को नो रख सकते हैं। तो इन सारे ऑप्शंस को मैंने अपने अकॉर्डिंग यस नो कर लिया है, आप अपने अकॉर्डिंग कर लीजिएगा। उसके बाद देखिए invoice features, e way bill applicable, जब आप इनवॉइस बनाते हैं तो वहाँ पे आपको ई वे बिल एप्लीकेबल के लिए ऑप्शन आता है, तो इसको यस कर दीजिए। एप्लीकेबल फ्रॉम, तो कब से एप्लीकेबल करना है वो भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं।
उसके बाद तो थ्रेशोल्ड लिमिट है इसकी। थ्रेशोल्ड लिमिट होती है ई बिल की फिफ्टी थाउजेंड तो फिफ्टी थाउजेंड रहेगा। एप्लीकेबल फॉर इनवाइसेस यस कर दीजिए। थ्रेशोल्ड लिमिट जो है वो यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड रहेगी। तो इस आप इस टाइप से सारे ऑप्शंस को यस नो करके एंड इस स्क्रीन को आप सेव कर लीजिए। सेव करने के बाद यहाँ पे सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। उसके बाद इनेबल टीडीएस, जो टीडीएस वाला ऑप्शन है, अगर आप किसी कंपनी का टीडीएस डिडक्ट करते हैं या फिर कोई कंपनी आपका टीडीएस डिडक्ट करती है तो इस ऑप्शन को आपको यस करना है। यस करके सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको प्रोवाइड करनी है। Company TDS deducted detail, यहाँ पे सबसे पहले आपको TAN number, TAN registration number डालना होता है। उसके बाद टैन नंबर डालना होता है, कंपनी किस टाइप की है, डिडक्टिव वो करना होता है। उसके बाद सारे ऑप्शंस आप यहाँ पे देख लीजिए, अपने अकॉर्डिंग यस नो कर लीजिए। उसके बाद जो पर्सन रिस्पॉन्सिबल है उसका सारा इन्फॉर्मेशन आपको फिल करना है, जैसे उसका नेम क्या है, डेजिग्नेशन क्या है, एड्रेस क्या है, mobile number, pin code, email ID, तो उससे रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे फिल करना है। एंड फिल करने के बाद इस विंडो को सेव कर लीजिए। इस विंडो को सेव करने के बाद यहाँ पे कुछ नीचे ऑप्शंस मिलते हैं, उन ऑप्शंस को भी आप रीड कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग यस नो कर सकते हैं। जिस ऑप्शन को आपको यूज़ करना है उसी ऑप्शन को आप यस कीजिए, अदरवाइज़ उस ऑप्शन को नो रख के सेव कर लीजिए। उसके बाद नेक्स्ट है enable tax calculation of source TCS. अगर आप T D T C S collect करते हैं तो इस ऑप्शन को यस कर दीजिए। एंड यहाँ पे आपको टैन रजिस्ट्रेशन नंबर करना है, टैन नंबर करना है। एंड यहाँ पे जो डिडक्टिव टाइप है यहाँ पे आपको उसको सेलेक्ट कर लेना है, इंडिविजुअल है या फिर कंपनी है। तो ये सारे ऑप्शंस देख लीजिए, अपने अकॉर्डिंग यस नो करना है आपको। एंड जो पर्सन रिस्पॉन्सिबल होगा टीसीएस कलेक्ट करने का, उसकी भी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे फिल करनी है, जैसे उसका नाम क्या है, एड्रेस क्या है, मोबाइल नंबर क्या है, ईमेल आईडी क्या है, सारी इन्फॉर्मेशन उससे रिलेटेड फिल करके इस विंडो को आप सेव कर लीजिए। तो यहाँ पे हमने टैक्सेशन से रिलेटेड हमने यहाँ पे जीएसटी को इनेबल कर लिया है, टीडीएस को कैसे इनेबल करना है वो मैंने बताया, टीसीएस को कैसे इनेबल करना है वो भी हमने इस वीडियो में देखा। अब इस स्क्रीन को आपको सेव कर लेना है। इस स्क्रीन को सेव करने के बाद सारे ऑप्शंस जो हैं, यहाँ नीचे दो तीन ऑप्शन और हैं, तो इन सारे ऑप्शंस को आप देख सकते हैं। तो ये सारे ऑप्शंस अब यूज़ नहीं होते हैं, तो इन सारे ऑप्शंस को नो रहने दीजिए। अब यहाँ नीचे कुछ ऑप्शंस हैं, उसको भी आप देख लीजिए। अगर यस करना है तो यस कर लीजिए, नो करना है तो नो रहने दीजिए। अब यहाँ पे पेरोल का भी ऑप्शन मिलता है, अगर आप सैलरी मेंटेन करते हैं तो पेरोल वाले ऑप्शन को यस कर लीजिए, नहीं करते हैं तो इस ऑप्शन को नो कर लीजिए। इसी टाइप से नीचे आपको मल्टीपल एड्रेस शो हो रहा है, इनेबल मल्टीपल एड्रेस। अगर आपकी कंपनी का मल्टीपल एड्रेस है, जैसे कि कंपनी कहीं और है, गोडाउन कहीं और है, तो इस ऑप्शन को यस करके आप अपनी कंपनी का दो एड्रेस भी फिल कर सकते हैं कि गोडाउन का एड्रेस ये है, ऑफिस का एड्रेस ये है।
एक्सेप्ट करने के बाद यहाँ पे सक्सेसफुली हमारी जो कंपनी है वो क्रिएट हो गई है विथ कॉन्फ़िगरेशन के साथ। अब यहाँ पे आप देखेंगे Suman Education hub आपको शो हो रहा है, नो वाउचर इंटर्ड, यानी कि अभी हमने सिर्फ कंपनी क्रिएट की है, अभी कोई भी हमने वाउचर यहाँ पे ऐड नहीं किया है। जब एंटर करेंगे आप तो यहाँ पे आपको वाउचर शो होंगे। अभी हमने जस्ट कंपनी क्रिएट की है इसलिए यहाँ पे कोई भी वाउचर शो नहीं हो रहा। तो इस टाइप से अगर आप Tally Prime first time use कर रहे हैं, फर्स्ट टाइम आपने देखा है, आप स्टूडेंट हैं, आप अकाउंट्स का वर्क सीखना चाहते हैं टैली प्राइम में, तो मैंने आपको सबसे पहले बताया, इससे पहले वीडियो में बताया इसका इंट्रोडक्शन, एंड इस वीडियो में हमने देखा कि कैसे आपको कंपनी को क्रिएट करना है कॉन्फ़िगरेशन के साथ। इस टाइप से आप भी क्रिएट कर सकते हैं। टैली प्राइम को ओपन कर लीजिए। अब हम यहाँ से देखेंगे कि आपको अपने सप्लायर्स यानी कि जिनसे आप परचेस करते हैं उसके लेजर को कैसे क्रिएट करना है। तो क्रिएट पे क्लिक कीजिए। यहाँ आपको सारे ऑप्शन मिलते हैं, ग्रुप क्रिएट करना है, लेजर क्रिएट करना है, करेंसी क्रिएट करना है, वाउचर टाइप क्रिएट करना है, स्टॉक ग्रुप क्रिएट करना है, stock category, stock item, unit, godown. आप ये सारी चीज़ें यहाँ पे क्लिक करके क्रिएट कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि सप्लायर्स के लेजर को आपको कैसे क्रिएट करना है। तो उसके लेजर को क्रिएट करने के लिए हमें यहाँ पे सेलेक्ट करना है लेजर का ऑप्शन, क्योंकि हमें लेजर क्रिएट करना है। तो यहीं से हम सेलेक्ट कर लेते हैं लेजर का ऑप्शन। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं एक नई विंडो ओपन हो गई है, यहीं से हम लेजर को क्रिएट करेंगे। तो आपके सप्लायर्स का जो भी नेम है, जो भी आपके पार्टी का लेजर है जिससे आप परचेस करते हैं, उसका नेम आपको यहाँ पे टाइप कर लेना है। तो मैं यहाँ पे क्रिएट कर ले रही हूँ Suman Education hub. ये कंपनी का नेम जो भी आपका होगा आपको यहाँ पे टाइप कर लेना है। उसके बाद एंटर प्रेस करके अंडर आपको सेलेक्ट करना होता है ग्रुप, कि ये जो लेजर आप क्रिएट कर रहे हैं वो किस ग्रुप में क्रिएट कर रहे हैं। तो जो हमारे सप्लायर्स के लेजर होते हैं जिनसे हम परचेज़ करते हैं उनका लेजर हम क्रिएट करते हैं अंडर ग्रुप सनरी क्रिएटर्स। तो यहाँ पे आपको सनरी क्रिएटर्स सेलेक्ट कर लेना है। एंटर प्रेस करोगे आप तो maintain balances bill by bill में यस कर लेना है। एंड इस पार्टी का जो रजिस्टर्ड एड्रेस है वो यहाँ पे आपको फिल कर लेना है। डिटेल में आप यहाँ पे फिल कर लीजिए, आपको यहाँ पे इनफ स्पेस मिल जाता है। उसके बाद स्टेट आपको सेलेक्ट करना है कि जो आपके सप्लायर्स हैं वो किस स्टेट से बिलोंग करते हैं। तो यहाँ पे आपको ड्रॉप डाउन में सारे स्टेट मिल जाएंगे। मैंने दिल्ली सेलेक्ट किया है क्योंकि हमारा जो सप्लायर है वो दिल्ली के हैं। उसके बाद जो पिन कोड नंबर है वो डाल दीजिए। उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलता है बैंकिंग डिटेल्स। तो यहाँ पे प्रोवाइड बैंक डिटेल्स, अगर आप अपने सप्लायर्स का बैंकिंग डिटेल्स यहाँ प्रोवाइड करना चाहते हैं तो यस करके कर सकते हैं, अदरवाइज़ इसको नो रहने दीजिए। उसके बाद यहाँ पे टैक्स रजिस्ट्रेशन डिटेल्स फिल करनी होती है, जिसमें कि रजिस्ट्रेशन टाइप में आपकी जो पार्टी है अनरजिस्टर्ड है, रजिस्टर्ड है, रेगुलर है, कंपोजिशन है, कस्टमर है, यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपकी पार्टी रजिस्टर्ड है तो रेगुलर सेलेक्ट करना है। एंड जीएसटी नंबर में आप उस पार्टी का जीएसटी नंबर फिल कर लीजिए।
एंड यहाँ पे जो लेजर है वो कंप्लीट हो चुका है। हम एक्सेप्ट करेंगे तो पहला लेजर हमने क्रिएट कर लिया है। इसी टाइप से आपके जितने भी सप्लायर्स के लेजर हैं आपको क्रिएट कर लेना है। मैं एक और आपको शो करती हूँ कि कैसे क्रिएट करना है। जो प्रोसीजर है वो सेम रहेगा, सेम प्रोसीजर को फॉलो करके आपको अपने सप्लायर्स के लेजर को क्रिएट करना है। और लेजर क्रिएट करना है आपको तो यहीं पे इस स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, यहीं पे अगेन आपको सेम प्रोसीजर फॉलो करते हुए पार्टी का जो नेम है वो टाइप कर लेना है, जैसे कि मैंने शिव ट्रेडिंग कंपनी किया है। अंडर आपको जो ग्रुप है वो सेम सेलेक्ट करना है, सनरी क्रिएटर्स। उसके बाद maintain balances bill by bill yes कर लीजिए। पार्टी का जो एड्रेस है रजिस्टर्ड वो यहाँ पे आपको डिटेल में फिल कर लेना है। उसके बाद स्टेट आपको सेलेक्ट कर लेना है। स्टेट में आपको अपने सप्लायर्स का स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। अगर लोकल है तो दिल्ली सेलेक्ट कर लीजिए, महाराष्ट्र है तो यहाँ पे महाराष्ट्र की पार्टी है इसलिए मैं यहाँ पे महाराष्ट्र सेलेक्ट कर लेती हूँ। पिन कोड नंबर में पिन कोड नंबर प्रोवाइड कर दीजिए और जो भी इस पार्टी का जीएसटी नंबर है वो आपको यहाँ पे फिल कर लेना है। जीएसटी नंबर फिल करने के बाद इसको आप सेव कर लीजिए। सेम प्रोसीजर फॉलो करके आपके जितने भी सप्लायर्स हैं उन सारे सप्लायर्स के लेजर को आप इस टाइप से टैली प्राइम में क्रिएट कर सकते हैं। नमस्ते दोस्तों, मैं सुमन शर्मा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Suman Education hub में। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि टैली प्राइम में आप अपने बायर्स के लेजर को कैसे क्रिएट करेंगे। तो क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको टैली प्राइम को ओपन कर लेना है एंड यहाँ से आपको लेजर क्रिएट करने के लिए गेटवे ऑफ टैली से क्रिएट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही उस ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको एक लेजर का ऑप्शन शो होगा, उस पर क्लिक कीजिए। अब ये जो विंडो ओपन हो गई है यहीं से आपको अपने बायर्स के लेजर को क्रिएट करना है। जो आपसे जिनको आप सेल करते हैं उनके लेजर को हम क्रिएट करेंगे। तो जो भी आपके बायर के लेजर का नेम है वो टाइप कर लीजिए। तो, तो मैंने यहाँ पे शिवम ट्रेडिंग कंपनी जो है वो टाइप कर ली है। अंडर आपको सेलेक्ट कर लेना है सनरी डेटर्स, क्योंकि जो हम सेल करते हैं, जो हमारे बायर्स होते हैं उसके लेजर को हम सनरी डेटर्स के अंडर में क्रिएट करते हैं। Maintain balances bill by bill, इसको यस कर लीजिए। और यहाँ पे जो पार्टी का एड्रेस है वो कम्प्लीटली आपको फिल कर लेना है। एड्रेस फिल करने के बाद जो स्टेट है वहाँ पे जो भी आपके बायर का स्टेट है वो सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे कि अगर दिल्ली का बायर है तो दिल्ली सेलेक्ट कर लीजिए, महाराष्ट्र का बायर है तो महाराष्ट्र सेलेक्ट कर लीजिए। रजिस्ट्रेशन टाइप में आपको रेगुलर रखना है अगर आपकी पार्टी रजिस्टर्ड है। उसके बाद पार्टी का जीएसटी नंबर सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पे आपको मैनुअली टाइप कर लेना है अपने पार्टी का जीएसटी नंबर एंड इस टाइप से इस लेजर को सेव कर लीजिए। तो आपके बायर का जो लेजर है वो क्रिएट हो गया है। इसी टाइप से और भी बायर्स के लेजर हैं तो आप इसको क्रिएट कर सकते हैं। सेम वे से करना है, मैं आपको एक और क्रिएट करके बता रही हूँ। तो यहीं पे जो स्क्रीन ओपन है यहीं से आपको नेम में अपने पार्टी का नेम टाइप कर लेना है।
एंड जो ग्रुप है वो सेम रहेगा, sundry debtors, maintain balances bill by bill, इसको यस कर लीजिए। एंड पार्टी का जो एड्रेस है वो आपको यहाँ पे फिल कर लेना है, एड्रेस डिटेल में फिल कर लेना है। एंड उसके बाद जो आपका जो बायर है उसका जो स्टेट है वो सेलेक्ट कर लीजिए। स्टेट जो भी है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। पिन कोड में pin code and registration type में अगर पार्टी रजिस्टर्ड है तो रेगुलर कर लीजिए और यहाँ से आपको ऑप्शन मिलते हैं अनरजिस्टर्ड भी सेलेक्ट कर सकते हैं अगर आपकी पार्टी अनरजिस्टर्ड है तो। इस लेजर को सेव कर लीजिए। इस टाइप से आपको जितने भी बायर्स के लेजर हैं वो क्रिएट कर सकते हैं। सेम वे को फॉलो करते हुए इस लेजर को क्रिएट कर लेना है। Thank you and keep watching my videos. Tally Prime को ओपन कर लीजिए। Top of the left corner में आप देखेंगे तो आपको कंपनी का ऑप्शन शो होगा। उस पर नीचे आप देखेंगे create, alter, change, select, shut, ये चार पांच ऑप्शंस आपको शो हो रहे हैं। तो कैसे इन ऑप्शंस को आपको यूज़ करना है ये मैं आपको बताने वाली हूँ। सपोज़ कीजिए आपके पास ऑलरेडी कोई कंपनी क्रिएटेड है और कोई न्यू कंपनी आप क्रिएट करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको सबसे ऊपर क्रिएट वाले ऑप्शन पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप न्यू कंपनी को क्रिएट कर सकते हैं। जो भी आपके कंपनी का नेम है, कंपनी का नेम टाइप कर लीजिए, एड्रेस, सारी इन्फॉर्मेशन फिल करके जब आप यहाँ पे सेव करेंगे तो आपकी जो कंपनी है वो सक्सेसफुली क्रिएट हो जाएगी। अब चलिए नेक्स्ट ऑप्शन देख लेते हैं। कंपनी पे क्लिक लेंगे और उसके बाद ऑल्टर, ऑल्टर पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे टैली आपसे पूछता है कि कंपनी को सेलेक्ट कर लीजिए जिस भी कंपनी में आप ऑल्ट्रेशन करना चाहते हैं। ऑल्ट्रेशन मीन्स कंपनी में कोई भी चेंजेस, जैसे कि कंपनी के एड्रेस में चेंजेस करना हो, कंपनी का जो मोबाइल नंबर है, फ़ोन नंबर जो है, ईमेल आईडी, वेबसाइट, किसी भी टाइप की कोई भी चेंजेस करना चाहते हैं आप क्रिएटेड कंपनी में तो उस कंपनी को ओपन करके कर सकते हैं। अगर एड्रेस अपडेट करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं, जैसे कि मैं आपको यहाँ पे स्क्रीन पे शो कर रही हूँ। सपोज़ कीजिए यहाँ पे मुझे मोबाइल नंबर कंपनी का जो क्रिएटेड कंपनी में मैंने फीड किया है उसको मुझे चेंज करना है, तो यहाँ मोबाइल नंबर में आके यहाँ पे मैं सिंपली इसको डिलीट कर दूँगी एंड जो भी मुझे मोबाइल नंबर अपडेट करना है उसको यहाँ पे टाइप कर लूँगी। एंड यहाँ से जब आप सेव कर लेते हैं तो जो भी आपने ऑल्ट्रेशन किया है वो ऑल्ट्रेशन यहाँ पे सेव हो जाएगा। तो इस टाइप से किसी भी कंपनी में आप ऑल्ट्रेशन कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट ऑप्शन को देख लेते हैं। हम कंपनी पे क्लिक करेंगे एंड उसके बाद चेंज का ऑप्शन आपको यहाँ पे शो हो रहा है। तो जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो सपोज़ कीजिए आपको अपने कंपनी को चेंज करना है, किसी और कंपनी में आप काम करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको शो होंगे कंपनी। हमारे पास एक ही कंपनी क्रिएटेड है इसलिए आपको यहाँ पे एक ही शो हो रहा है। आप जितने भी कंपनी में वर्क कर रहे हैं, जो भी कंपनी है वो सारी कंपनीज आपको यहाँ पे शो होंगी।
यहाँ से आपको उस कंपनी को सेलेक्ट करना है, जिस भी कंपनी को आप चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ से उस कंपनी को सेलेक्ट करेंगे तो वो कंपनी चेंज होके जो आप सेलेक्ट करेंगे वो कंपनी ओपन हो जाएगी एंड आप उस पर वर्क कर सकते हैं। तो जैसे मैं आपको यहाँ पे शो कर रही हूँ, मैंने यहाँ पे ये सेलेक्ट किया है अंजलि इंटरप्राइजेस। अब आप यहाँ देख सकते हैं ये कंपनी ओपन हो चुकी है, अब इस पर हम वर्क कर सकते हैं। तो चेंज ऑप्शन को यूज़ कर सकते हैं आप कंपनी को चेंज करने के लिए। अब चलिए नेक्स्ट ऑप्शन को देख लेते हैं। तो अब यहाँ देखेंगे आप सेलेक्ट का ऑप्शन आपको शो होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप अपनी कंपनी को सेलेक्ट कर सकते हैं। Let's suppose आपको कोई और कंपनी सेलेक्ट करके ओपन करनी है तो यहाँ से आप उस कंपनी को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पे लिस्ट ऑफ कंपनीज़ में आपको सारी कंपनीज़ शो होंगी। जब हमारे पास एक ही कंपनी क्रिएट है इसलिए आपको यहाँ पे सिर्फ एक ही कंपनी शो हो रही है। तो यहाँ से हम सेलेक्ट कर लेंगे जिस भी कंपनी को, वो कंपनी यहाँ पे ओपन हो जाएगी। इस टाइप से आपको सेलेक्ट वाले ऑप्शन को यूज़ करना है कंपनी को सेलेक्ट करने के लिए। अब उसके बाद जो लास्ट ऑप्शन है वो हम देख लेते हैं। तो इसको आप सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करने के बाद ये ओपन हो जाएगा जो भी आप सेलेक्ट करेंगे। अब उसके बाद यहाँ देखिए जब आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे ऑप्शंस मिलते हैं, जिस भी कंपनी को ओपन करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। अब लास्ट वाले ऑप्शन को देख लेते हैं जो कि है शट ऑप्शन। तो यहाँ पे जब आप कंपनी पे क्लिक करेंगे, शट के ऑप्शन पे क्लिक करके जो भी अननेसेसरी कंपनी है आप उसको सेलेक्ट करके शट कर सकते हैं। तो इस टाइप से हमने इस वीडियो में देखा जो कंपनी के नीचे आपको सारे ऑप्शंस मिलते हैं। अगर आपको न्यू कंपनी को क्रिएट करना है तो आप क्रिएट पे क्लिक करके उस कंपनी को क्रिएट कर सकते हैं। ऑल्टर पे क्लिक करके क्रिएटेड कंपनी में ऑल्ट्रेशन कर सकते हैं, चेंजेस कर सकते हैं। चेंज वाले ऑप्शन पे क्लिक करके जो भी आप कंपनी है उसको चेंज कर सकते हैं। और उसके बाद सेलेक्ट वाले कंपनी पे क्लिक करके जो भी आप सेलेक्ट करना चाहते हैं उस कंपनी को सेलेक्ट कर सकते हैं। शट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके जो अननेसेसरी कंपनीज ओपन है उसको आप शट कर सकते हैं। तो इस टाइप से टैली प्राइम में इन ऑप्शंस को आप यूज़ कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको इस वीडियो में बताया। प्राइम को ओपन कर लीजिए। अब गेटवे ऑफ टैली से आप यहाँ ऑप्शन देखेंगे, थर्ड नंबर पे आपको चार्ट ऑफ अकाउंट्स ये शो हो रहा है, इस पर क्लिक करना है। देन आप लेजर पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ क्लिक करने के बाद राइट हैंड साइड पे आप देखेंगे मल्टी मास्टर्स का ऑप्शन शो हो रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। देन अगर आपको मल्टी लेजर्स क्रिएट क्रिएट करने हैं तो यहाँ पे मल्टी क्रिएट पे जब आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से मल्टी लेजर्स को क्रिएट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको विंडो पे शो होता है अंडर ग्रुप, तो आप यहाँ पे अंडर ग्रुप सेलेक्ट कर सकते हैं। लेट सपोज आपको किसी भी एक पर्टिकुलर ग्रुप का काफ़ी सारा लेजर क्रिएट करना है तो, तो आप यहाँ से उस ग्रुप को सेलेक्ट कर सकते हैं। लेट्स टेक एन एग्जांपल, हमें इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के अंडर में काफ़ी सारे लेजर को अगर क्रिएट करना है तो हमने ग्रुप को सेलेक्ट कर लिया है।
नेम ऑफ लेजर में आपको लेजर का जो नेम है वो क्रिएट करना है, जैसे कि मैंने यहाँ पे वाटर एक्सपेंसेस का क्रिएट कर लिया है। इसी टाइप से आपको यहाँ पे अंडर ग्रुप जो है वो बार बार सेलेक्ट नहीं करना पड़ेगा। अगर एक किसी पर्टिकुलर ग्रुप का आपको बहुत सारे लेजर क्रिएट करना है तो सबसे ऊपर आपको उस ग्रुप को सेलेक्ट करके उसके अंडर में सारे लेजर्स को क्रिएट करना है। तो यहाँ देखिए मैंने water expenses, electricity expenses, salary expenses, जो भी आपके लेजर का नेम है वो नेम टाइप करके एंटर प्रेस करते जाइए। और यहाँ पे देखिए मैंने जो नेक्स्ट लेजर क्रिएट किया है प्रिंट एंड स्टेशनरी जो होता है उसका आप क्रिएट कर सकते हैं इस टाइप से। जो भी इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के अंडर में लेजर आप क्रिएट करना चाहते हैं आप कर सकते हैं, सिर्फ आपको लेजर का नेम टाइप करना है। एंड जो ग्रुप है वो ऑटो सेलेक्ट यहाँ पे हो जाता है। स्टाफ वेलफेयर मैंने क्रिएट कर दिया है। इस टाइप से वन टू वन आप काफ़ी सारे लेजर्स को क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे एक्सेप्ट कर लीजिए एंटर प्रेस करके। अगर सपोज़ कीजिए आप एक ही स्क्रीन पे मल्टीपल लेजर को क्रिएट करना चाहते हैं तो कैसे आप क्रिएट करेंगे? मल्टी मास्टर्स पे क्लिक कीजिए, मल्टी क्रिएट पे आपको क्लिक करना है एंड यहाँ से जो अंडर ग्रुप आपको सेलेक्ट करना है ऑल आइटम्स, क्योंकि हम यहाँ पे मिक्स क्रिएट करने वाले हैं, जो ग्रुप है वो मिक्स है, इसलिए यहाँ पे ऑल आइटम्स आपको सेलेक्ट करना है। अब यहाँ देखिए name of ledger, let suppose कि आपको किसी सप्लायर्स का लेजर क्रिएट करना है जो आपको सप्लाई करते हैं, जिनसे आप परचेस करते हैं। तो यहाँ पे मैंने जो लेजर है वो क्रिएट कर लिया है Suman Education hub नाम से। ये हमारे सप्लायर्स हैं, आपके सप्लायर्स जो भी हैं वो आप लेजर के नेम को टाइप कर सकते हैं। अब यहाँ से आपको ग्रुप सेलेक्ट करना होगा, क्योंकि हम मल्टी, मल्टी लेजर को क्रिएट कर रहे हैं तो एवरी टाइम आपको यहाँ पे लेजर सेलेक्ट करना होगा। तो मैंने यहाँ पे सन्ड्री क्रिएटर्स को सेलेक्ट कर लिया है। इसी टाइप से अगर आप किसी बायर्स के लेजर को क्रिएट करना चाहते हैं जिनसे आप सेल करते हैं, जिनको जो आपसे बाय करते हैं, जो आपसे ख़रीदते हैं। अब यहाँ देखिए शिव ट्रेडिंग कंपनी, जो भी आपके लेजर का नेम है आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। जो बायर्स हैं उसका लेजर हम क्रिएट करते हैं अंडर सन्ड्री डेटर्स के। एंटर प्रेस कर लीजिए और यहाँ पे let suppose कि आपको किसी एक्सपेंसेस का लेजर क्रिएट करना है या फिर इनकम का करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। यहाँ पे मैं लेजर क्रिएट कर रही हूँ इंटरेस्ट रिसीव का, जो कि डायरेक्ट इनकम के अंडर में आता है। तो यहाँ से आपको ग्रुप सेलेक्ट कर लेना है। इसी टाइप से अगर आप किसी चीज़ पे इंटरेस्ट दे रहे हैं, इंटरेस्ट गिवन, तो वो आपके लिए इनडायरेक्टली एक्सपेंसेस होगा। तो यहाँ से आप अपने ग्रुप को सेलेक्ट कर सकते हैं। जो भी आप लेजर क्रिएट कर रहे हैं उसके ग्रुप को एवरी टाइम आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होता है। अगर आप मल्टीपल लेजर एक ही स्क्रीन में क्रिएट करना चाहते हैं, जैसे मैं आपको यहाँ पे शो कर रही हूँ। अगर आप किसी एक पर्टिकुलर ग्रुप में काफ़ी सारे लेजर्स को क्रिएट करना चाहते हैं तो आप वहाँ से कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको पहले बताया। अब जो हमने लेजर क्रिएट किया है उन लेजर को अगर आप चेक करना चाहते हैं कि क्रिएट हुए हैं या फिर नहीं, तो गेटवे ऑफ टैली से चार्ट ऑफ अकाउंट्स में then आपको यहाँ पे लेजर पे क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे आप क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे सारे लेजर्स शो होंगे। तो जिसके अंडर में आपने क्रिएट किया है उसके अंडर में जाके आप यहाँ देख सकते हैं।
तो हम यहाँ पे जो सबसे पहला हमने लेजर क्रिएट किया था अंडर सनरी डेटर्स के, सनरी क्रिएटर्स के क्रिएट किया था Suman Education hub नाम से, वो आप देख सकते हैं। नीचे आप जब आएंगे तो यहाँ पे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के अंडर में जो हमने लेजर्स क्रिएट किए थे वो भी हमें शो हो रहे हैं, जैसे कि electricity expenses, water expenses, salary expenses, staff welfare, stationery and print expenses, वो सारे आपको यहाँ पे शो हो रहे हैं। डायरेक्ट इनकम में हमने क्रिएट किया था इंटरेस्ट रिसीव। तो इस टाइप से जो भी आपने क्रिएट किया है उसको आप चेक कर सकते हैं कि क्रिएटेड हुआ है या फिर नहीं। इस टाइप से आप मल्टी लेजर को क्रिएट कर सकते हैं टैली प्राइम में। नमस्ते दोस्तों, मैं सुमन शर्मा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Suman Education hub में। आज के इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि टैली प्राइम में कोई लेजर आपने क्रिएट किया है उसमें ऑल्ट्रेशन आप कैसे कर सकते हैं एंड अगर वो लेजर अननेसेसरी है आपके लिए तो उस लेजर को आप कैसे डिलीट कर सकते हैं, ये मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं एंड देख लेते हैं कि लेजर में आप ऑल्ट्रेशन एंड डिलीट कैसे कर सकते हैं। तो गेटवे ऑफ टैली से आपको ऑल्टर पे क्लिक करना है, then laser पे आप क्लिक करेंगे। यहाँ से आप कोई भी लेजर को सेलेक्ट कर सकते हैं, जिस भी लेजर में आप ऑल्ट्रेशन यानी कि चेंजेस करना चाहते हैं उस लेजर को आप सेलेक्ट करके एंटर प्रेस करके ओपन कर लीजिए। तो यहाँ आप देख सकते हैं वो लेजर ओपन हो चुका है। Let suppose आपको यहाँ पे उस पार्टी का एड्रेस चेंज करना है तो आप एड्रेस चेंज कर सकते हैं, ईमेल आईडी अपडेट करनी है वो भी कर सकते हैं, मोबाइल नंबर चेंज करना है या फिर ऐड करना है, किसी भी टाइप का कोई भी ऑल्ट्रेशन करना है, जीएसटी नंबर चेंज करना है तो आप इस टाइप से यहाँ पे चेंजेस करेंगे। एंड इस स्क्रीन को, इस विंडो को आप सेव कर लीजिए तो आपका जो आपने किया है चेंजेस, ऑल्ट्रेशन किया है वो पार्टी के लेजर में हो जाएगा। आप यहाँ देख सकते हैं मैंने अभी जस्ट चेंजेस किया था तो ये हो गया है। इस टाइप से आप किसी भी लेजर में ऑल्ट्रेशन कर सकते हैं। जस्ट आपको यहाँ से उस लेजर को सेलेक्ट करना है, ओपन करने के बाद आप उसमें चेंजेस करके सेव कर सकते हैं। अब मैं आपको शो करती हूँ, जैसे एक और लेजर मैंने ओपन किया हुआ है। सपोज़ कीजिए इसमें आपको ऑल्टर करना है, इस पार्टी का जो ग्रुप है उसको आपको चेंज करना है, तो यहाँ से सनरी क्रिएटर से लेके आप सनरी डेटर्स भी कर सकते हैं। इस टाइप से ग्रुप भी चेंज करना चाहें तो किसी भी टाइप का कोई भी ऑल्ट्रेशन आप यहाँ पे कर सकते हैं। अब मैं आपको शो करती हूँ, सपोज़ कीजिए कोई अननेसेसरी लेजर है जिसको आप नहीं चाहते, तो उस लेजर को आपको कैसे डिलीट करना है। तो लेजर को डिलीट करने के लिए मैं सेम प्रोसीजर आपको बताती हूँ कि सेम प्रोसीजर से करना है। गेटवे ऑफ टैली से आपको ऑल्टर पे जाना है, लेजर पे जाना है एंड यहाँ से उस लेजर को सेलेक्ट कर लीजिए जिस लेजर को आप डिलीट करना चाहते हैं। तो यहाँ से मैं लेजर सेलेक्ट कर लेती हूँ। लेजर सेलेक्ट करने के बाद जो आप लेजर सेलेक्ट करेंगे वो लेजर ओपन हो जाएगा। यहाँ नीचे आपको शॉर्टकट कीज़ शो हो रहा है, डिलीट पे क्लिक करके भी आप डिलीट कर सकते हैं। अदरवाइज़ यहीं से आप ऑल्ट ए प्रेस करेंगे तो डिलीट का ऑप्शन आपको शो होगा।
एंड आप डिलीट करना चाहते हैं तो यस कर सकते हैं। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे टैली आपसे पूछेगा डिलीट यस और नो। अगर डिलीट करना है तो यस कीजिए, नहीं करना चाहते हैं तो नो कीजिए। इस टाइप से यस नो का ऑप्शन का आप यूज़ कर सकते हैं। किसी भी लेजर को डिलीट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। एक चीज़ मैं यहाँ पे आपको हाईलाइट करना चाहूँगी, अगर आपने किसी लेजर के साथ कोई भी ट्रांजैक्शन किया है, कोई भी एंट्री पास की है, तो आप उस लेजर को डिलीट नहीं कर सकते। डिलीट आप उसी लेजर को कर सकते हैं जिस लेजर का यूज़ करके आपने कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं किया है, उस लेजर को ही आप डिलीट कर पाएंगे। तो आप सोचेंगे कि कोई एंट्री आपने की है और वो लेजर अननेसेसरी हो गया तो उसको आप डिलीट कर दें, तो आप डिलीट नहीं कर सकते हैं। जिस लेजर का यूज़ करके ट्रांजैक्शन नहीं किया है उस लेजर को आप डिलीट कर सकते हैं। I hope ये जो इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोग के साथ शेयर की है, ये इन्फॉर्मेशन आप सभी लोग के लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर हेल्पफुल रही है तो छोटा सा काम कर दीजिएगा, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you. Prime को ओपन कर लीजिए। अब यहाँ से मैं शो करती हूँ कि आपको सारे वाउचर कहाँ पे शो होंगे। तो गेटवे ऑफ टैली से आपको प्रेस करना है डी एस एस, ये शॉर्टकट की है। गेटवे ऑफ टैली से जैसे ही आप डी एस एस प्रेस करेंगे, टाइप्स ऑफ वाउचर्स आपको यहाँ पे शो होंगे। जो स्टैंडर्ड वाउचर होते हैं टैली प्राइम में, वो सारे वाउचर आपको यहाँ पे शो होंगे। तो सबसे पहले वन टू वन में आपको डिस्कस कर लेती हूँ कि किन किन वाउचर में कौन कौन सी एंट्री आपको पास करनी है। सबसे पहले है कॉन्ट्रा वाउचर। तो कॉन्ट्रा वाउचर में हम कौन सी एंट्री पास करते हैं? कॉन्ट्रा वाउचर का यूज़ करके सबसे पहले देखिए, जो आप कैश विड्रॉ करते हैं बैंक से, उसकी एंट्री हम कॉन्ट्रा वाउचर में पास करते हैं। सेकेंडली, जो हम कैश डिपॉजिट करते हैं बैंक में, उसकी एंट्री पास करने के लिए हम कॉन्ट्रा वाउचर का इस्तेमाल करते हैं। एंड थर्ड, सपोज़ कीजिए आपके कंपनी में एक दो बैंक है, तो एक बैंक से दूसरे बैंक में फ़ंड ट्रांसफ़र करने के लिए भी हम कॉन्ट्रा वाउचर का यूज़ करते हैं। तो बेसिकली कॉन्ट्रा वाउचर का यूज़ जो है तीन चार वाउचर्स के लिए किया जाता है। सबसे पहले जो कैश विड्रॉ करते हैं उसके लिए, कैश डिपॉजिट करते हैं उसके लिए, एंड कैश ट्रांसफ़र करते हैं पेटी कैश में उसके लिए, और एक बैंक से दूसरे बैंक में फ़ंड ट्रांसफ़र करने के लिए हम कॉन्ट्रा वाउचर का यूज़ करते हैं। तो इन सारी एंट्रीज़ को रिकॉर्ड करने के लिए अकाउंट्स में हम कॉन्ट्रा वाउचर का यूज़ करते हैं टैली प्राइम में। अब हम देख लेते हैं सेकेंड वाउचर। सेकेंड वाउचर है credit note. Credit note means सामने वाले पार्टी को क्रेडिट देना। क्रेडिट नोट के थ्रू रिटर्न में हम क्रेडिट नोट देते हैं। अब क्रेडिट नोट किस चीज़ के लिए होता है? तो क्रेडिट नोट देखिए, जब हम किसी से परचेस करते हैं जिनसे हम परचेज करते हैं, जो हमारी सामने वाली पार्टी है वो हमें डेबिट नोट इशू करती है, उस डेबिट नोट को हम क्रेडिट नोट के अंडर में एंटर करते हैं। सपोज़ कीजिए आपने किसी से माल परचेस किया, वो माल उन्होंने जो रेट लगाना था थ्री हंड्रेड, बट उन्होंने रेट जो लगाया है वो टू हंड्रेड नाइन्टी लगाया है, टेन रुपीज़ का रेट डिफरेंस हो गया, रेट उन्होंने कम लगाया है, तो दस रुपये के लिए वो डेबिट नोट इशू करते हैं जो कि हमारे लिए क्रेडिट नोट होता है। तो रेट डिफरेंसेस के लिए भी क्रेडिट नोट होता है और शॉर्ट मटेरियल के भी लिए क्रेडिट नोट होता है। तो क्रेडिट नोट इन इन चीज़ों के लिए होता है जो सामने वाली पार्टी हमें इशू करती है एंड हम उसको एंटर करते हैं एज अ क्रेडिट नोट। अब थर्ड देख लेते हैं डेबिट नोट। तो थर्ड डेबिट नोट, अब डेबिट नोट किसके अगेंस्ट में इशू किया जाता है? डेबिट नोट इशू किया जाता है परचेस इनवाइस के अगेंस्ट में। सेम वैसे डेबिट नोट है, डेबिट नोट भी रेट डिफरेंस के लिए इशू किया जाता है, फ्रेट चार्जेस के लिए इशू किया जाता है, डैमेज कंडीशन में अगर कोई मटेरियल है तो उसके लिए इन इन कंडीशंस में आप डेबिट नोट का यूज़ करते हैं। तो इस टाइप से debit note and credit note को हम यूज़ करते हैं अकाउंटिंग को मेंटेन करने के लिए। नेक्स्ट है डिलीवरी नोट। तो डिलीवरी नोट का हम यूज़ क्यों करते हैं? सबसे पहले जो डिलीवरी नोट है उसको डिलीवरी नोट भी कहा जाता है एंड डिलीवरी चालान भी कुछ लोग कहते हैं। तो आप इस वाउचर को मॉडिफाई करके डिलीवरी नोट की जगह डिलीवरी चालान भी कर सकते हैं। डिलीवरी चालान का हम इस्तेमाल तब करते हैं जब हम विदाउट सेल बिल के अपने मटेरियल को आउट करते हैं अपने बिजनेस से। सपोज़ कीजिए आपको एक लाख रुपए का ऑर्डर मिला एंड एक लाख रुपए का जो आपने ऑर्डर लिया है उसको आपने तीन चार लॉट में डिस्पैच किया पार्टी के पास, तो तीन चार बार जो हम डिस्पैच करते हैं वो उसके लिए हम डिलीवरी नोट एंड डिलीवरी चालान का यूज़ करते हैं। उसके बाद फाइनली हम जो बिल बनाते हैं वो सारे डिलीवरी चालान एंड डिलीवरी नोट को हम उसके साथ अटैच करके फिर फाइनली सेल बिल को बनाते हैं। तो डिलीवरी चालान का इस्तेमाल हम करते हैं मटेरियल को डिलीवर करने के लिए विदाउट इनवाइस। अगर आप इनवाइस के थ्रू नहीं कर रहे हैं तो इसके लिए आपको डिलीवरी नोट एंड डिलीवरी चालान का यूज़ करना होता है। इसी टाइप से job work in order, job work out order, ये हम मैन्युफैक्चरिंग लाइन में यूज़ करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है जर्नल वाउचर। तो जर्नल वाउचर का यूज़ अकाउंटिंग को मेंटेन करने के लिए एंड एंट्री को एडजस्ट करने के लिए किया जाता है। तो जर्नल वाउचर अकाउंटिंग के लिए बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट वाउचर होता है। इसमें हम क्या करते हैं, हम जितने भी टाइप की एडजस्टमेंट एंट्री है, फाइनलाइजेशन की एंट्री है, जर्नल वाउचर के थ्रू करते हैं। सेकेंडली जो हमारे डेली बेसिस के एक्सपेंसेस होते हैं उनको बुक करने के लिए भी हम जर्नल वाउचर का इस्तेमाल करते हैं। जर्नल वाउचर में आप कोई भी एंट्री पास कर सकते हैं। तो मेन जो वाउचर होता है वो जर्नल वाउचर होता है अकाउंटिंग में। तो जर्नल वाउचर का बेसिकली यूज़ किया जाता है एडजस्टमेंट की एंट्री को पास करने के लिए, फाइनलाइजेशन करने के लिए।
डेली बेसिस के जो एक्सपेंसेस होते हैं, सैलरीज होती हैं, हम इन सारे वाउचर को रिकॉर्ड करते हैं जर्नल वाउचर के थ्रू। अब नेक्स्ट हम देख लेते हैं, नेक्स्ट वाउचर है मटेरियल इन। तो मटेरियल इन जो है वो बेसिकली मैन्युफैक्चरर यूज़ करते हैं। अगर आप मैन्युफैक्चरर हैं तो जो मटेरियल इन चलान के थ्रू आप मटेरियल इन का एक वाउचर बनता है, उसके थ्रू आप अपने बिजनेस में, आप अपने कंपनी में मटेरियल को इन करते हैं। एक चलान होता है मटेरियल इन नाम से, उसमें आप क्या-क्या मटेरियल, रॉ मटेरियल किन किन पार्टी से रिसीव कर रहे हैं, उसके लिए हम मटेरियल इन का यूज़ करते हैं। इसी टाइप से जो नेक्स्ट है मटेरियल आउट, तो मटेरियल आउट जो है वो सेम होता है। अगर आपके बिजनेस से, आपके कंपनी से कोई भी मटेरियल आउट हो रहा है तो मटेरियल आउट का एक चलान हम प्रिंट करवाते हैं, एक बुक प्रिंट करवाते हैं एंड मटेरियल आउट के थ्रू जो भी प्रोडक्ट आप अपने कंपनी से आउट करते हैं, छोटे से छोटा एंड बड़े से बड़ा जो भी प्रोडक्ट होता है आप उसको आउट करते हैं, उसके लिए हम मटेरियल आउट चलान का एंड मटेरियल आउट वाउचर का यूज़ करते हैं। तो आप इसमें एंट्रीज पास करते हैं कि कितने मटेरियल आउट हो गए एंड कितने मटेरियल इन हो गए। उसके बाद है पेमेंट वाउचर। तो पेमेंट वाउचर में हम क्या रिकॉर्ड करते हैं? पेमेंट वाउचर में आपके बिजनेस से आप जो भी पेमेंट करते हैं, चाहे वो बैंक के थ्रू हो, चाहे वो कैश के थ्रू हो, उसकी एंट्री हम बुक करते हैं पेमेंट वाउचर में। अगर आप अपने बिजनेस को रन करने के लिए फिक्स असेट्स परचेज करते हैं और जो भी आप बिजनेस कर रहे हैं उसमें रॉ मटेरियल परचेज करते हैं या फिर आप ट्रेडिंग करते हैं तो उसमें आप अपने प्रोडक्ट को परचेज़ करते हैं, तो जो भी आप परचेज़ करते हैं उसके अगेंस्ट सामने वाली पार्टी को आप पेमेंट करते हैं, तो पेमेंट की एंट्री हम इसी वाउचर में बुक करते हैं कि हमने किसको किसको कितना कितना पेमेंट किया। कैश में भी अगर आप करते हैं तो कैश वाली पेमेंट भी आप इसी वाउचर में बुक करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट है फिज़िकल स्टॉक। तो फिज़िकल स्टॉक अगर आप मैन्युफैक्चरर हैं, मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है आपकी, तो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में क्या होता है, आपके गोडाउन में कितने स्टॉक फिज़िकली अवेलेबल हैं उसकी एंट्री हम यहाँ पे करते हैं। तो क्या होता है कि एंड ऑफ the month हम फिज़िकल स्टॉक देखते हैं, अपने गोडाउन में एनालाइज करते हैं कि कौन-कौन सा स्टॉक फिज़िकल कंडीशन में हमारे पास कितनी क्वांटिटी में पड़ा है, उसको हम रजिस्टर में नोट करते हैं एंड यहाँ पे आके अपने सिस्टम में उसको मंथ के एंड में उसकी एंट्री हम पास करते हैं कि फिज़िकली स्टॉक ये ये प्रोडक्ट हमारे पास इतनी इतनी क्वांटिटी में फिज़िकली पड़ा हुआ है। तो आपके फैक्ट्री में, आपके गोडाउन में जो भी स्टॉक फिज़िकली पड़ा होता है, फिज़िकली कंडीशन में होता है, उसकी बुकिंग हम यहाँ पे फिज़िकल स्टॉक के थ्रू करते हैं कि मंथ के एंड में हम इसकी एंट्री पास करते हैं अपने सारे प्रोडक्ट की कि किस कौन कौन सा प्रोडक्ट हमारे पास कितने कितने कंडीशन में फिज़िकली है, तो उसकी बुकिंग हम इस वाउचर में करते हैं। अगर आप अगर आप मैन्युफैक्चरर हैं तभी इस वाउचर का यूज़ कीजिए, अदरवाइज़ इस वाउचर को आप छोड़ सकते हैं। नेक्स्ट है परचेस। अगर आप अपने बिजनेस में किसी भी टाइप का परचेस कर रहे हैं सपोज़ कीजिए आप मैन्युफैक्चरर हैं तो आप रॉ मटेरियल परचेज़ करेंगे, आप अगर ट्रेडिंग करते हैं तो फिनिश गुड को परचेज़ करेंगे और अपने बिज़नेस को रन करने के लिए हम फिक्स असेट्स भी परचेज़ करते हैं। तो किसी भी टाइप का कोई भी अगर आप परचेज़ करते हैं, अपने बिज़नेस में उस चीज़ को लेके आते हैं तो उसकी एंट्री हम बुक करते हैं परचेस के वाउचर में। परचेस वाउचर के थ्रू हम शो करते हैं कि ये ये चीज़ें हमने परचेस किया है, चाहे वो फिक्स असेट्स हो, आपके फिक्स असेट्स के अंडर में कंप्यूटर आते हैं, प्लांट एंड मशीनरी आता है, फर्नीचर आता है, तो इन सब चीज़ों की भी परचेस की एंट्री हम परचेस वाउचर में करते हैं। एंड अगर आप अपने बिज़नेस को रन करने के लिए कुछ भी परचेस करते हैं तो उन सारे परचेस की एंट्री हम यहाँ परचेस वाउचर में करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है परचेस ऑर्डर। तो परचेस ऑर्डर क्या होता है, अगर आप मैन्युफैक्चरर है या फिर ट्रेडर है तो मैन्युफैक्चरर है तो आप रॉ मटेरियल परचेस करेंगे, ट्रेडर है तो आप फिनिश गुड को परचेस करेंगे। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, जिनसे हम परचेस करते हैं उनको हम ऑर्डर प्लेस करते हैं। एंड वर्बली ऑर्डर प्लेस ना करके अगर आप रिटर्न में ऑर्डर प्लेस करते हैं तो परचेस वाउचर का यूज़ करके, परचेस ऑर्डर वाउचर का यूज़ करके आप रिटर्न में सामने वाली पार्टी को परचेस ऑर्डर प्लेस करते हैं एंड उसके अगेंस्ट में आप मटेरियल को परचेस करते हैं। तो अगर आप रिटर्न में परचेज ऑर्डर देना चाहते हैं तो परचेज ऑर्डर वाउचर का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है रिसिप्ट वाउचर। तो रिसिप्ट वाउचर मतलब आप अपने बिजनेस में, आप अपने कंपनी में किसी भी टाइप की रिसीविंग करते हैं पेमेंट की, चाहे वो कैश के थ्रू हो चाहे वो किसी बैंक के थ्रू हो, उन सारे पेमेंट की एंट्री जो आप पेमेंट रिसीव करते हैं उसकी एंट्री हम रिसिप्ट में करते हैं। सपोज़ कीजिए आपने किसी को सेल किया कैश में और कैश में आपने पेमेंट रिसीव किया तो उसकी एंट्री हम रिसिप्ट वाउचर में करेंगे। अगर आपने किसी पार्टी को क्रेडिट माल सेल किया है एंड आपने चेक रिसीव किया है या फिर आपने ऑनलाइन पेमेंट रिसीव की है तो उसकी एंट्री हम यहाँ पे रिसिप्ट वाउचर में करेंगे। उसके बाद rejection in and rejection out जो है वो अगर आप मैन्युफैक्चरर हैं तब इस वाउचर को यूज़ कीजिए। रिजेक्शन इन मतलब होता है क्या रिजेक्शन इन हुआ है, रिजेक्शन आउट मतलब कि क्या क्या प्रोडक्ट जो है वो रिजेक्ट हुआ है एंड रिजेक्ट होके आउट हुआ है। उसके बाद देखिए सेल्स वाउचर है। सेल्स वाउचर में हम रिकॉर्ड करते हैं उस एंट्री को। अगर आप अपना बिज़नेस चलाते हैं और बिज़नेस में आप कुछ भी सेल करते हैं, चाहे वो कैश में हो चाहे वो क्रेडिट में हो, तो जो भी आप सेल करते हैं उसके एंट्री हम यहाँ पे सेल वाउचर में बुक करते हैं। तो सेल वाउचर का इस्तेमाल हम इसीलिए करते हैं जिसमें हम अपने प्रोडक्ट को सेल करते हैं, चाहे वो रॉ मटेरियल हो चाहे वो फिनिश गुड हो। उसके बाद नेक्स्ट है सेल्स ऑर्डर। जैसे हम परचेज ऑर्डर यूज़ करते हैं वैसे ही हम सेल्स ऑर्डर करते हैं। उसके बाद लास्ट है यहाँ पे स्टॉक जर्नल। तो स्टॉक जर्नल में अगर आप मैन्युफैक्चरर हैं तभी इस वाउचर को यूज़ कीजिए, अदरवाइज इस वाउचर को आप स्किप कर सकते हैं। स्टॉक जर्नल के अंडर में अगर आप मैन्युफैक्चरर हैं तभी आप स्टॉक जर्नल को यूज़ कीजिए, अदरवाइज़ इस वाउचर को आप स्किप कर सकते हैं। स्टॉक जर्नल के अंडर में मैन्युफैक्चरिंग एंट्री आती है। अगर आप मैन्युफैक्चरर हैं, किसी प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करते हैं, उसके लिए आप बिल ऑफ मटेरियल को प्रिपेयर करते हैं, तो यहाँ पे हम manufacturing and stock journal voucher को यूज़ करते हैं।
टैली प्राइम को ओपन कर लीजिए। अब हम यहाँ से देखने वाले हैं टैली प्राइम में फीचर्स के ऑप्शन में क्या-क्या है एंड कॉन्फ़िगरेशन में क्या-क्या है। तो सबसे पहले टैली प्राइम पे रहते हुए आपको फीचर्स ऑप्शन कैसे मिलेगा वो देख लेते हैं। तो टैली प्राइम को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सबसे ऊपर कंपनी का ऑप्शन शो हो रहा है, इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जब आप कंपनी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ आपको फीचर्स का ऑप्शन शो होगा, इस पे आपको क्लिक करना है। शॉर्टकट कीज़ भी आप प्रेस कर सकते हैं, यहीं से एफ इलेवन प्रेस करेंगे तो भी आप फीचर्स के ऑप्शन पे आ सकते हैं। अब यहाँ पे जो कंपनी का फीचर्स है वो ओपन हो चुका है। शो मोर फीचर्स पे एंड शो मोर ऑप्शंस पे आपको दोनों ऑप्शन पे यस करना है। सारे फीचर्स एंड सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे शो होंगे। यहाँ आप देख सकते हैं आपको कैटेगरी शो हो रही है अकाउंटिंग की, इन्वेंट्री की, टैक्सेशन की, ऑनलाइन एक्सेस की, पेरोल की एंड अदर्स की। यहाँ पे सिक्स कैटेगरीज आपको शो होती हैं। आप अपने वर्क के अकॉर्डिंग इन सारे कैटेगरीज में जो ऑप्शंस हैं उसको इनेबल एंड डिसेबल कर सकते हैं। तो वन टू वन हम सारे कैटेगरी को डिस्कस कर लेते हैं सो that आप समझ सके कि कैसे आपको इन सारे कैटेगरीज को यूज़ करना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ ऑप्शंस आपको यस में बाय डिफ़ॉल्ट टैली प्राइम में सेट रहते हैं, जो कि बेसिक अकाउंटिंग के पर्पज़ से सेट किए होते हैं। अगर आप इन सारे ऑप्शंस को नो करना चाहते हैं, यस करना चाहते हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम अकाउंटिंग वाले ऑप्शन को देख लेते हैं, मेंटेन अकाउंट्स। तो इस ऑप्शन को आपको यस करना है, तभी आप मेंटेन कर पाएंगे अकाउंट को। नेक्स्ट है बिल वाइज एंट्री, तो इस ऑप्शन को भी आपको यस कर लेना है। अगर आप पार्टीज़ के बिल की एंट्री करते हैं, बिल वाइज मेंटेन करना चाहते हैं तो यस कर लीजिए। नेक्स्ट है इनेबल कॉस्ट सेंटर, अगर आप कॉस्ट सेंटर वाइज अकाउंटिंग को मेंटेन करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन को यस कर लीजिए। इनेबल इंटरेस्ट कैलकुलेशन, अगर आप अपने पार्टीज़ के बिल वाइज में इंटरेस्ट कैलकुलेशन करना चाहते हैं तो इन ऑप्शन को यस कर दीजिए, अदरवाइज इसको भी आप नो करके स्किप कर सकते हैं। यहाँ पे हमने सबसे पहले जो कैटेगरी है अकाउंटिंग की उसको कर लिया है। अब आते हैं इन्वेंट्री की तरफ। अगर आप मैन्युफैक्चरर हैं और अपने अकाउंटिंग के साथ इन्वेंट्री को भी मेंटेन करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको सबसे पहला ऑप्शन मिलता है मेंटेन इन्वेंट्री। अकाउंट के साथ साथ अगर आप इन्वेंट्री भी मेंटेन करना चाहते हैं तो यस कर लीजिए। नेक्स्ट है इंट्रागेट अकाउंट्स विथ इन्वेंट्री, तो अगर आप अकाउंट्स के साथ साथ इन्वेंट्री को भी मेंटेन करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन को यस कर लीजिए। उसके बाद नेक्स्ट है इनेबल मल्टी प्राइस लेवल, अगर आप अपने प्रोडक्ट में मल्टी प्राइस लेवल को इनेबल करना चाहते हैं, सेट करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन को यस कर सकते हैं। अगर नहीं करना चाहते तो इस ऑप्शन को आप नो करके स्किप कर दीजिए एंड आगे बढ़ जाइए।
नेक्स्ट है इनेबल बैच वाइज अकाउंटिंग। तो यहाँ पे अगर आप बैच वाइज अकाउंटिंग को मेंटेन करते हैं, कुछ अकाउंट्स हैं जिनको हम बैच वाइज करते हैं, जैसे कि फार्मा कंपनी होगी, मेडिसिन्स होगी, मेडिकल स्टोर हो गए, कुछ मॉल्स होते हैं जो ग्रोसरी आइटम होते हैं एंड शोरूम्स होते हैं बाइक के, तो इन सब की अकाउंटिंग हम बैच वाइज करते हैं। अगर इस टाइप की अकाउंटिंग को आप मेंटेन करते हैं जहाँ की बैच वाइज आपको अकाउंटिंग की ज़रूरत पड़ती है, तो इस ऑप्शन को आप यस करके बैच वाइज अकाउंटिंग को इनेबल कर सकते हैं एंड यूज़ कर सकते हैं। जहाँ पे कि आपको प्रोडक्ट के एक्सपायरी एंड मैन्युफैक्चरिंग डेट को मेंशन करना होता है, उसके लिए हमें बैच वाइज अकाउंटिंग को ऑप्शन को इनेबल करना होता है। नेक्स्ट है इनेबल जॉब ऑर्डर प्रोसेसिंग। अगर आप मैन्युफैक्चरर हैं और इस ऑप्शन को यूज़ करना चाहते हैं तो इसको आप यस कर सकते हैं। इनेबल कॉस्ट ट्रैकिंग, अगर कॉस्ट ट्रैकिंग करना चाहते हैं अपने प्रोडक्ट की तो आप इसको यस कर सकते हैं। इनेबल जॉब कॉस्टिंग, इसको भी आप यस कर सकते हैं। एंड बैच वाइज अकाउंटिंग को यहाँ पे आप मेंटेन कर सकते हैं। अब उसके बाद देखेंगे आप तो यहाँ पे आपको शो होगा use discount column in invoices. अगर आप सेपरेटली डिस्काउंट का कॉलम अपने इनवाइसेस पे यूज़ करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन को आप यस करके अपने इनवाइसेस पे सेपरेटली डिस्काउंट का कॉलम इनेबल कर सकते हैं। Use separate actual and bill quantity column in invoices. अगर आप अपने इनवाइसेस में सेपरेट एंड एक्चुअल क्वांटिटी को अलग से यहाँ पे मेंशन करना चाहते हैं, इस ऑप्शन को यस कर सकते हैं। आप टैक्सेशन वाले ऑप्शन को देख सकते हैं, इनेबल टैक्स वाले, तो यहाँ पे यस करके सारे जीएसटी से रिलेटेड आपकी सारी इन्फॉर्मेशन आपको फिल करनी होती है, जैसे आपका जीएसटी नंबर क्या है। उसके बाद यहाँ पे अगर आप रिटर्न फाइल कर रहे हैं, मंथली कर रहे हैं तो मंथली कर लीजिए। आपका रजिस्ट्रेशन टाइप क्या है, ये सारी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पे फिल करके इस स्क्रीन को सेव कर लीजिए। तो यहाँ पे आपको जीएसटी से रिलेटेड, टैक्सेशन से रिलेटेड सारे ऑप्शन इनेबल हो जाएंगे। इसी टाइप से टीडीएस अगर आप डिडक्ट करते हैं या फिर सामने वाली पार्टी आपका टीडीएस डिडक्ट करती है तो इसके लिए आप यहाँ पे इस ऑप्शन को यस करके एंड टीडीएस से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन को आप यहाँ फिल कर सकते हैं। जैसे कि इस पर यहाँ पे जब यस करेंगे, यस प्रेस करके एंटर प्रेस करेंगे तो आपको यहाँ पे टैन रजिस्ट्रेशन नंबर एंड सारी इंफॉर्मेशन आपको टीडीएस से रिलेटेड यहाँ फिल कर देनी है। उसी टाइप से अगर आप टीसीएस कलेक्ट करते हैं तो टीसीएस वाले ऑप्शन पे जाके यस कर दीजिए एंड सारी इन्फॉर्मेशन उसमें फिल कर लीजिए। उसके बाद नेक्स्ट है यहाँ पे ये तीनों टैक्सेशन वाले ऑप्शन हो गए, इसको आप फिल करके एंड यहाँ पे सेव कर लीजिए। उसके बाद ऑनलाइन एक्सेस करना चाहते हैं तो इन दोनों ऑप्शन को अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो यस नो अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। नेक्स्ट फीचर्स है पेरोल का। अगर आप अपने एम्प्लॉयज़ की सैलरी को पे करते हैं पेरोल के थ्रू तो यहाँ पे इस ऑप्शन को यस करके एंड पेरोल वाले ऑप्शन को यूज़ कर सकते हैं। अदर्स पे क्लिक करके यहाँ पे इन ऑप्शंस को भी यूज़ कर सकते हैं। तो टैली प्राइम में जो फीचर्स थे वो मैंने आपको बता दिया कि क्या-क्या फीचर्स थे। अब चलते हैं, मूव करते हैं कॉन्फ़िगरेशन की तरफ कि क्या-क्या कॉन्फ़िगरेशन, कैसे कैसे कॉन्फ़िगरेशन आपको करना है। तो देखिए टैली प्राइम में जो कॉन्फ़िगरेशन का विंडो है वो एवरी विंडो पे चेंज हो जाता है। सपोज़ कीजिए आप कोई एंट्री कर रहे हैं तो वहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन के ऑप्शंस अलग होंगे। अगर आप जीएसटी की रिपोर्ट्स पे काम कर रहे हैं तो वहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन के ऑप्शन अलग होंगे। तो यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन के ऑप्शंस जो है वो आपके स्क्रीन के अकॉर्डिंग चेंज होते रहते हैं, तो आप उसके अकॉर्डिंग कॉन्फ़िगरेशन कर सकते हैं। जैसे मैं आपको यहाँ पे एग्जाम्पल दे रही हूँ, हमने वाउचर ओपन कर लिया है, राइट हैंड साइड पे एफ ट्वेल्व प्रेस करके यहाँ आप देख सकते हैं कॉन्फ़िगरेशन की विंडो ओपन हो गई है। अब यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग सारे ऑप्शंस को यस नो कर सकते हैं। जो आपको यूज़ करना है उसको यस कर लीजिए, जिस ऑप्शन को आप यूज़ नहीं करना चाहते हैं उस ऑप्शन को आप नो करके एंड इस स्क्रीन को सेव कर सकते हैं। इसी टाइप से ये जो कॉन्फ़िगरेशन वाली विंडो है वो कहीं भी जब भी आपका स्क्रीन चेंज होगा, जैसे मैंने सेल्स वाउचर ओपन कर लिया है, यहीं से एफ ट्वेल्व प्रेस करेंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं कॉन्फ़िगरेशन वाला जो विंडो है वो चेंज हो जाता है एवरी पेज पे, अलग-अलग पेजेस पे, जैसे जहाँ जहाँ आप काम करते हैं उस उस पेजेस पे कॉन्फ़िगरेशंस के ऑप्शन चेंज आते हैं। आप इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे सेटिंग कर सकते हैं। जिस ऑप्शन को यूज़ करना है यस कर लीजिए, जिस ऑप्शन को नहीं करना है नो कर दीजिए। Thank you and keep watching my videos. Tally Prime को ओपन कर लीजिए। अब हम यहाँ से पार्टनर्स के लेजर को क्रिएट करेंगे। तो गेटवे ऑफ टैली से अगर हमें क्रिएट करना है तो सबसे पहले क्रिएट का ऑप्शन शो हो रहा है, उस पर क्लिक कीजिए और उसके बाद हम क्रिएट करेंगे लेजर को। लेजर पे क्लिक करके यहाँ से आपको अपने पार्टनर्स के लेजर को क्रिएट करना है। जब आप अपने बिज़नेस को स्टार्ट करते हैं तो वहाँ पे दो पार्टनर्स होते हैं, तीन पार्टनर्स होते हैं, चार पार्टनर्स होते हैं। तो उनके लेजर्स को हम कैसे क्रिएट करेंगे? सबसे पहले जो पार्टनर का नेम है वो टाइप कर लीजिए। तो यहाँ सबसे पहले मैंने सुमन किया है एंड ब्रैकेट में पार्टनर कर लिया है, सो that इससे अंडरस्टूड होगा कि ये पार्टनर है। अंडर हमें सेलेक्ट करना है कैपिटल अकाउंट एंड इस लेजर को सेव कर लीजिए। तो सबसे पहला जो पार्टनर का लेजर है वो हमने क्रिएट कर लिया है। इसी टाइप से सेकंड पार्टनर का लेजर हम क्रिएट कर लेंगे। जो पार्टनर का नेम है वो आपको टाइप कर देना है। तो सेकंड पार्टनर मैंने क्रिएट किया है आदित्य, पार्टनर कर दिया है ब्रैकेट में सो that understood हो। अंडर हमें क्रिएट कर लेना है कैपिटल अकाउंट के, क्योंकि जो पार्टनर्स हैं उनका लेजर हम क्रिएट करते हैं अंडर कैपिटल अकाउंट के। थर्ड पार्टनर है शिव, पार्टनर कर लीजिए, अंडर हमें क्रिएट करना है कैपिटल अकाउंट के एंड यहाँ पे इस लेजर को सेव कर लीजिए। इसी टाइप से जितने भी पार्टनर्स के लेजर हैं वन टू वन आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। एंड में हम क्रिएट कर रहे हैं अंजलि पार्टनर, अंडर आपको रखना है capital account. So in this way आपके जितने भी पार्टनर्स हैं, दो पार्टनर्स हैं, तीन पार्टनर्स हैं, चार पार्टनर्स हैं आपके बिजनेस के, इस टाइप से आप अपने पार्टनर्स के लेजर को क्रिएट कर सकते हैं टैली प्राइम में। अगर आपको देखना है तो कैसे आप देखेंगे, आपको यहीं से गो टू में जाना है एंड यहाँ से आपको बैलेंस शीट को ओपन कर लेना है।
तो आप यहाँ देख सकते हैं कैपिटल अकाउंट आपको शो हो रहा है। यहाँ पे आपको अभी शो नहीं होगा क्योंकि हमने जो एंट्री अभी की है, जो हमने लेजर क्रिएट किया है, उसमें हमने कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं किया है, इसलिए वो सारी एंट्रीज आपको यहाँ पे शो नहीं होंगी। जब हम एंट्री कर लेंगे, ट्रांजैक्शन कर लेंगे उन लेजर का यूज़ करके, तब आपको वो सारे लेजर शो होंगे। जो हमने क्रिएट किया था उसको देखने के लिए गेटवे ऑफ टैली से ऑल्टर पे, then laser पे आपको जाना है। एंड अब आप यहाँ से देख सकते हैं जो हमने लेजर्स क्रिएट किए थे पार्टनर के, यहाँ देखिए Aditya, Anjali partner, Shiv partner, Suman partner नाम से लेजर आपको शो हो रहा है। इस टाइप से आप लेजर को क्रिएट कर सकते हैं। I hope ये वीडियो आप सभी लोग के लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर हेल्पफुल रही है तो एक छोटा सा काम कर दीजिएगा, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you and keep watching my videos.
Description box को चेकआउट करना ना भूलिएगा, वहाँ मैं टैली एंड अकाउंट से रिलेटेड मैक्सिमम वीडियोस के लिंक प्रोवाइड कर दूंगी। आप उन सारे वीडियो को वॉच भी कर सकते हैं, आप मेरे चैनल को सर्च भी कर सकते हैं। मेरे चैनल का नेम है Suman Education hub. आपको वहाँ प्लेलिस्ट भी मिल जाएगी, आप प्लेलिस्ट भी वॉच कर सकते हैं। प्लेलिस्ट आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, तो डेफिनेटली प्लेलिस्ट को वॉच कीजिएगा। टैली एंड अकाउंट से रिलेटेड मैक्सिमम वीडियोस को कवर करने की मैंने अपने वीडियोस में अपने चैनल में कोशिश की है, स्टिल कर रही हूँ एंड इन फ्यूचर में भी मैं करती रहूँगी। बस आप सभी लोग मुझे इसी तरह से सपोर्ट करते रहिए, साथ देते रहिए। I wish ये जो वीडियो मैंने इंट्रोडक्शन वाली आप लोग के साथ शेयर की है, ये वीडियो आप सभी लोग के लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर हेल्पफुल रही है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए चैनल को।
Thank you and keep watching my videos.